प्रिय बंधुओं, सप्रेम नमस्कार। आज मैं 23वां संस्करण प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। उक्त कहानी में सरल हृदय से ईश्वर में गहरी श्रद्धा एवं विश्वास का पूर्ण समावेश है। आगे बहुत वर्षों पहले की बात है कि एक गांव में खेतीहर परिवार रहता था। पति का नाम रत्ना, पत्नी का नाम यशोदा तथा बच्चे का नाम था Buddhdev. यद्यपि घर में बहुत गरीबी थी, फिर भी तीनों बहुत खुशी से जीवन यापन कर रहे थे। पति पत्नी दूसरों के खेतों में काश्तकारी का कार्य करते थे तथा लड़का भी गांव में ही किसी परिवार के यहाँ गौशाला का कार्य, जैसे गौशाला की सफाई, गोबर एकत्रित करके निर्धारित स्थान पर जाकर थापना, तदुपरांत सूखने पर वहीं पर गोबर का बिटोरा तैयार करना था। एक दिन जब लड़का बिटोरा बना रहा था तो उसके गोबर के अपने थापे हुए कंडे में से नारायण नारायण की आवाज़ आ रही थी। लड़का बड़ा अचंभित था, क्योंकि जब वह उपले थापता था, माँ के कहने से नारायण नारायण निरंतर जपता रहता था। उसी के परिणाम स्वरूप सूखे उपले में से नारायण की ध्वनि सुनाई पड़ती थी। जब लड़का लगभग 12 वर्ष का हुआ होगा कि उसके पिता की तपेदिक के कारण मृत्यु हो गई। अब माँ बेटे अकेले ही लोगों के घर व खेत में मजदूरी करके दिन यापन कर रहे थे। एक दिन लड़का जिसकी गौशाला में कार्यरत था, उसने उसकी माँ को बुलाकर राय दी कि बहन, लड़के को कुछ विद्या अध्ययन भी कराया कर, स्कूल में दाखिला करा। ये सुनकर यशोदा कई स्कूलों में बच्चे के दाखिले के लिए प्रयास किया, लेकिन सभी जगह 2 रुपये माह फीस होने के कारण, सक्षम न होने के कारण चुप हो जाती। एक दिन किसी ने राय दी, गांव से 4 किलोमीटर दूरी पर एक पंडित जी आश्रम बनाकर रहते हैं, जो बालक फीस देने में सक्षम नहीं है उनको भी वह विद्या प्रदान करते हैं। एक रोज लड़के को लेकर यशोदा उक्त पंडित जी से बात करने गई। वहाँ पंडित जी ने यशोदा की विस्तारपूर्वक सारी बात सुनने के बाद लड़के से मुखातिब होकर बोले, अभी तक तुम क्या काम कर रहे थे बेटा? लड़के ने बताया कि किसी की गौशाला में सफाई, गोबर के कंडे थापना, सूखने पर बिटोरा बनाना का कार्य अभी भी करता हूँ। तब पंडित जी ने कहा, ठीक है, कल से तुम पढ़ने आ जाया करो, बदले में हमारी गौशाला का उक्त कार्य कर दिया करो, ठीक है। पंडित जी के पास से यशोदा व Buddhdev लौट आए तथा दूसरे दिन से लड़का पंडित जी के पास पढ़ने जाने लगा तथा बतलाए काम भी पंडित जी के कर देता था। कुशाग्र बुद्धि के कारण लड़के का मन पढ़ने में भी खूब लगता। लगभग 6 माह बाद एक दिन उसके बनाए उपलों के बिटोरे को कोई रात्रि में चुरा ले गया, जिसकी सूचना दूसरे दिन उक्त घटना देखकर लड़के ने पंडित जी को दी। चोरी के स्थान पर पंडित जी निरीक्षण करने गए तो बिटोरा गायब देख बड़े अचंभित हुए। इधर उधर पूछने पर जब सबने बिटोरा चोरी की बाबत अनभिज्ञता प्रकट की तो लड़के ने पंडित जी को राय दी कि गांव के काजी को शिकायत करें, मैं अपने थापे उपले पहचान सकता हूँ। Buddhdev ने तलाश किया, वहीं पड़ोसी के यहाँ उसकी कंडे होना पाया, जिसकी नाम दर्ज शिकायत पंडित जी के माध्यम से काजी को की। काजी ने पड़ोसी लड़के व पंडित जी को दूसरे दिन अपने सामने पेश होने का आदेश दिया। काजी के समक्ष दूसरे दिन दोनों पक्ष हाजिर हुए। काजी ने लड़के से प्रश्न किया कि आप किस आधार पर अपने थापे उपलों को पहचानते हो? तो Buddhdev बोला, हजूर, मेरे थापे सभी उपलों को कान से लगाओ तो उसमें से नारायण नारायण की ध्वनि सुनाई पड़ती है। इस तरह पड़ोसी से Buddhdev ने अपने सारे उपले बरामद कर लिए तथा पड़ोसी को 10 कोड़े की सजा सुना काजी ने निर्णय सुना दिया। पंडित जी Buddhdev की बुद्धिमत्ता व भक्ति से बहुत प्रभावित हुए। एक दिन Buddhdev ने अपनी माँ को बतलाया कि कभी कभी आश्रम के कार्य में देर हो जाने से जंगल के रास्ते में अंधेरा हो जाता है तो डर लगता है, क्या करूँ? यद्यपि आश्रम से जल्दी निकलने की बहुत कोशिश करता हूँ। तब माँ यशोदा ने कहा कि तुझे मैं बताना भूल गई, तेरा एक बड़ा भाई जंगल में ही रहता है, उसको गोपाल गोपाल करके पुकारने पर वो तुम्हें रास्ता दिखलाने आ जाएगा। एक दिन Buddhdev फिर आश्रम से लेट हो जाने पर जंगल के रास्ते में अंधेरा होने पर माँ के कहने पर जोर जोर से गोपाल भैया गोपाल भैया पुकारने लगा। जब कोई नहीं आया तो वह जोर जोर से गोपाल भैया कहकर रोने लगा कि भैया मुझे बहुत डर लग रहा है, जल्दी आ जाओ। माँ ने बताया कि तुम यहीं रहते हो। उसके रोने की करुण आवाज़ सुन भगवान तुरंत प्रकट हो गए और बोले, Buddhdev आज मुझे आने में देरी हो गई, आगे से जल्दी आऊँगा। इस प्रकार भगवान बाल रूप में जब भी Buddhdev बुलाता उससे रास्ता दिखलाने आने लगे। एक दिन गुरु पूर्णिमा थी। सब लड़कों को पंडित जी ने कुछ न कुछ वस्तु लाने को बतलाया, लेकिन Buddhdev को कुछ नहीं कहा। जब सब लड़के चले गए तो Buddhdev ने पंडित जी के समीप जाकर कहा कि कल मुझे क्या लाना है? पंडित जी थोड़ी देर चुप रहने के बाद बोले, अच्छा तुम भी कल एक लोटा दूध लेकर आओगे। Buddhdev खुश खुश घर को रवाना हुआ तथा माँ यशोदा को बतलाया कि कल स्कूल में गुरु पूर्णिमा पर्व मनाया जाएगा, अतः मुझे एक लोटा दूध से भरा ले जाना है। यशोदा ने कहा कि ठीक है, कल तुम गोपाल भैया को बतलाना, वो ज़रूर तुम्हारी इच्छा पूरी करेंगे। दूसरे दिन स्कूल जाते वक्त जब जंगल आया तो Buddhdev ने गोपाल भैया को पुकारा। हमेशा की बात भगवान बाल रूप में प्रकट हुए। Buddhdev की सारी बात सुनने के बाद उन्होंने कहा कि मैं पहले से ही तुम्हारे लिए दूध भरा लोटा लेकर आया हूँ, यह लो। Buddhdev दूध का लोटा लेकर स्कूल पहुँचा तथा पंडित जी को लोटा पेश कर पूछा कि दूध लाया हूँ, कहाँ रखूँ? पंडित जी व्यस्त होने के कारण Buddhdev से बोले, यहीं रख दो। भोजन बनाने की बड़ी जोर शोर से तैयारियां चल रही थीं। खीर बनाने के लिए कढ़ाई में सबका दूध उड़ेलने के बाद अंत में Buddhdev का दूध भी कढ़ाई में डालने लगे, लेकिन कढ़ाई दूध से भरने पर भी लोटा खाली नहीं हुआ। कार्यकर्ता अचंभित होकर पंडित जी से चर्चा की, जिसे सुनकर उन्होंने Buddhdev को पड़ताल की कि दूध तू कहाँ से लेकर आए हो? तब Buddhdev ने सारा वृतांत बतलाया, जिसे सुनकर पंडित जी ने Buddhdev से कहा कि मुझे भी तुम अपने गोपाल भैया से मिलवा सकते हो क्या? पंडित जी को लेकर Buddhdev जंगल में उक्त स्थान पर जाकर जहाँ हमेशा गोपाल भैया मिलते थे पुकार लगाई, लेकिन उत्तर में भगवान ने प्रकट होकर Buddhdev को कहा कि मैं केवल सरल हृदय वालों को ही देखता हूँ। जिसको सुनकर पंडित जी रोने लगे तथा कहा, प्रभु आप अंतर्यामी हैं, सब जानते हैं, मैं सचमुच आपके दर्शन पाने योग्य नहीं हूँ। पंडित जी के आर्त स्वर को सुनकर भगवान प्रकट हो गए और उन्हें भी Buddhdev की सिफारिश पर दर्शन दिए। पंडित जी गदगद हो भगवान के ध्यान में आश्रम वापस लौटे तथा Buddhdev को बहुत आशीर्वाद प्रदान किया। घर आकर Buddhdev ने उक्त वृतांत माँ को बतलाया तो वह गदगद स्वर में बोली, प्रभु आपने मेरे विश्वास की लाज रखी, सदैव ही अब हमारी लाज रखते रहे हो, कृपा बनाए रखें कि हमारी बुद्धि सदैव आपकी याद में निरंतर समाहित रहे। यशोदा ने लड़के को बतलाया कि बेटा, हमारे पास जो कुछ है उसका आनंद तभी ले पाएंगे जब हमारे पास जो नहीं है उसकी चिंता छोड़ेंगे। जीवन में सरल हृदय ही निर्लिप्त निर्विकार पथ पर चलकर आत्म शांति प्राप्त करने व आनंदमय पल बनाने का सूत्र है।